हेलो दोस्तो मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर सैम्स बाइलोजी में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम बात करेंगे डिफरेंस यह जो चार टाम यहां लिखिवी है इनके अंदर क्या डिफरेंस है होमोजाइगस हिट्रोजाइगस हैमीजाइगस और नलीजाइगस इ हम भी डाएपलोइद और अर्ग लिखोर ह्याइपने सिद्रोजाइगस। हर एक जीन की डो कोफ्य होती है हर जीन है हर जीन की दो क्रमोजोम है इसका हौुमोलोगस आक्प्य यहां दूसरी कोपी, दूसरे इसके homologous chromazomb पे होगी तो यहाँ पे दो कोपी है आ लिए ए ए तो हर एक जीन की दो कोपी है और वो homologous chromazomb पे प्रेजेंट होती है diploid organism है हर एक diploid में एक जीन की दो कोपी है तो अब हम बात करते हमारी पहली टर्म homo jaiagas होमो मींज सेम अब हमें पता है हर एक जीन की दो कोपी होते है अब यहाँ पे आ गया होमो मींज सेम तो इसका मतलब दोनों कोपी जब सेम हो तो ऐसी कंडिशन को बोलेगे होमो जाएगा जब दोनों कोपी सेम हो अब यहाँ पे एक्जम्पल के लिए हम ले लेते हैं माल लीजिए जीन हाइट के लिए जो जीन है अब प्लांट्स के अंदर हम ले लेते हैं जो जीन हाइट कोज करता है जो मेंडल ले लिया था पी के अंदर वही हम ले लेते हैं जीन फोर हाइट इसका अलग भी हो सकता है दोनों को पी क्या हो सकती है स्मोल टी स्मोल टी तो यहां पर देखें दोनों को पी सीम है यहां पर भी दोनों को पी क्या है सीम है जब दोनों को पी सीम हो तो कंडिशन क्या हुई हो मोजाएकस तो हमारी पहली है हो मोजाएकस अब आजातें दूसरी हिट्रो जाएकस हिट्रो मीन्स डिफ्रेंट अलग जब दोनों को पी अलग अलग हो डिफ्रेंट हो तो ऐसी कंडिशन को बोलेंगे हिट्रो जाएकस अब सेम ही हम यहाँ पे एक्जामपल लेते हैं जीन फूर हाइट एक कोपी माल लेजिए कैपिटल टी है और दूसरी कोपी माल लेजिए स्मोल टी अब यहाँ पे देखोगे आप यह दोनों कोपी क्या है डिफ्रेंट है तो डिफ्रेंट है तो क्या कहेंगे हिट्रो जाएग हैमी मीन्स हाफ अब हाफ किसका हामें पता है डाइपलोइड और गेनिजम के अंदर दो कुप्पी होती है दो का हाफ कितना एक सो जब किसी औरगेनिजम के अंदर सिरुफ एक ही कोप्पी प्रेजन्ट हो डाइपलोइड औरगेनिजम के अंदर ऐसी कंडिशन को बोलेंगे हैमी जाएगस अब इसका एक्जाम्पल क्या होगा human male male के case में हमें पता male क्या होता है x और y तो माल लीजे ये x क्रोमोजोम है और ये y अब male के अंदर x की एक ही कोपी होती है और y की भी एक ही दोनों की क्या क्या है एक ही कोपी है तो अब x क्रोमोजोम के उपर जितने भी जीन होगे क्योंकि इसकी खुद की एक ही कोपी है तो जितने भी जीन होंगे सभी जीन की क्या होगी कोपी सिंगल कोपी हो ऐसे ही Y क्रोमोजोम पे जितने भी जीन होंगे सभी की क्या होगी सिंगल कोपी है तो यहाँ पे human male के अंदर X और Y क्रोमोजोम पे जितने भी जीन है सभी की क्या कोप्य है? सिंगल कोप्य है अगर सिंगल कोप्य है तो क्या कहेंगे? हैमी जाइगर्स हैमी जाइगर्स कंडिशन तो ये हुई हमारी हैमी जाइगर्स अब आजाते हैं फोर्थ में नली जाइगर्स नली जाइगर्स वरड़ा है नल से Null means none मतलब एक भी नहीं जब एक भी कोपी नहीं है एक भी कोपी present नहीं है उस condition को न ली जाएगा अब देखेंगे ये मालनेजी कोई और्गनेजिम है इसके अंदर ये होमोलोग इसके लोगनेजिम है यहाँ पर जीन है मालनेजी अब ये दोनों कोपी inactivate हो गई है और दोनों की दोनों कोपी क्या है मुटेटेड है और मुटेटेड होके non-functional हो गई है कोई भी function नहीं कर रही है non-functional हो गई इसका मतलब क्या हो गया नली जाएगस हो गई क्योंकि दो कोपी में से कोई भी कोपी नहीं है इसके पास original जो कोपी खाम कर रही थी जो functional थी एक भी कोपी नहीं है एक भी कोपी नहीं है तो क्या होगा नली जाएगस तो यहाँ पर यह चारो difference हमारे हम जो term है इनहीं के जो नाम है इसको ध्यान से समझेगे तो उसी में clear हो रही है homo same सबसे पहले यह चीज़ याद रखे diploid organism है उसके अदर दो कोपी होती है अब दो में homo same दोनों same hetero दोनों अलग-अलग hemi half दो कोपी होती है नोर्मल लेकिन यहाँ पर क्या है एक ही कोपी है तो hemi जाएगा तो नली नन normally दो होती है लेकिन कुछ condition में जब दोनों ही inactive होगी तो एक भी नहीं है एक भी नहीं है तो नली जाएगा तो यह difference है इन चारो terms में